साउथ की फिल्मों के सुपर स्टार विज़ की फिल्म अरसल ने बॉक्स आफिस पर तावरतोड कमाई की है बता दें कि फिल्म ने केवल तीन दिनों में रीकॉड सा करोड रुपे कमा लिये हैं फिल्म साल की सबसे बड़ी तमेल रिलीज मानी जा रही है फिल्म को डायरेक्टर अतली कुमार ने डायरेक किया है और एयार रह्मान ने म्यूजिक दिया है फिल्म दिवाली से एक दिन पहले याने की 18 अक्टूबर को रिलीज हुई थी खबर है कि फिल्म कई विवादों से निकल कर सिनेमा घरों तक पहुंची थी और पहले दिन ही 43.3 करोर रुपे बॉक्स ऑफिस पर इखटे कर बैठी बता दें कि फिल्म में जिये सटी और नोट बंदी पर फिल्म आये गए सीन पर भाजबा ने आपत्ती दर्ज कराते हुए उन्हें हटाने की मांग की थी इसके बाद तो बाद कॉंग्रेस उपाध्यक्ष राहुल गांदी ने पी एम मोदी पर निशाना साधा था उन्होंने ट्वीट गिया कि मोदी जी सिनेमा तमिल संस्कृती और भाशा की एक गहरी अभिव्यक्ती है फिल्म मरसल के मामले में दखल दे कर तमिल संस्कृती से छेड़ छार न करें इस पर साउथ फिल्म इंडिस्ट्री के एक और सुपरस्टार का मलभासन ने कहा कि फिल्म मरसल पहले से सर्टिफाइड है इसे री सेंसर मत करें किसी भी तरह की आलोचना तर का संगत होनी चाहिए